क्या हिंदी माध्यम या English मीडियम UPSC के सिलेक्शन में रोल प्ले करता है? हिंदी मीडियम के कुछ मेन मेन चैलेंज हैं जो मैंने फील किए थे। वहीं पे हिंदी मीडियम में उतने टॉपर्स नहीं निकलते, उसकी वजह से हमारे सामने चैलेंज आता है कि हम किस जो आंसर को ना आइडियल आंसर माने। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव बुडानिया। मैंने सी एस सी 2020 में ऑल इंडिया 13th rank हासिल की थी। आज हम एक इम्पोर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाले हैं कि क्या हिंदी माध्यम या English मीडियम UPSC के सिलेक्शन में रोल प्ले करता है या नहीं करता। तो ज़्यादातर स्टूडेंट्स के दिमाग में क्वेश्चन आता है कि हिंदी मीडियम का रिजल्ट उतना अच्छा नहीं रहता जितना English मीडियम का रिजल्ट रहता है, लेकिन इस बार जो रिजल्ट आया है उसके बाद ये थोड़े मिथ ख़त्म हुए हैं। लेकिन फिर भी हम बात करते हैं कि हिंदी माध्यम में और English मीडियम में क्या-क्या चैलेंज रहते हैं, कैसे उनको ओवरकम कर सकते हैं, क्या मेरी स्ट्रेटेजी थी, यदि आप हिंदी मीडियम में English मीडियम में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो क्या कर सकते हैं, उन बातों का ध्यान देते हैं। सबसे पहले मुझे लगता है कि UPSC में हिंदी मीडियम और English मीडियम में कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं होता, ये केवल एक लैंग्वेज है जिसके थ्रू आप प्रेजेंट करना चाहते हो। लेकिन हिंदी मीडियम के कुछ मेन मेन चैलेंज हैं जो मैंने फील किए थे। सबसे बड़ा चैलेंज है 3 घंटे के अंदर पेपर पूरा करना। English जनरली क्या है कि उसको ज़्यादा तेज़ गति से लिख सकते हैं, क्योंकि English के अंदर आपको पेन को ज़्यादा उठाना नहीं पड़ता। हिंदी के अंदर हर शब्द के बाद आपको पेन को उठाना पड़ता है और ऊपर शिरोरेखा लिखने में आपको एक्स्ट्रा टाइम लगता है। इसकी वजह से सबसे बड़ा जो चैलेंज आता है कि आप पेपर कंप्लीट ही नहीं कर पाते। और यही एक कारण था कि मैं एक स्लो हैंडराइटिंग वाला आदमी था, इसलिए मैंने हिंदी से English मीडियम को कन्वर्ट कर लिया। तो यदि आप हिंदी मीडियम से एग्ज़ाम देने वाले हैं तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपकी स्पीड बहुत ज़्यादा तेज़ होनी चाहिए, English वालों से आपकी स्पीड 120% ज़्यादा होनी चाहिए ताकि आप पेपर को कंप्लीट कर सको। दूसरा सबसे बड़ा इशू आता है आपके पास कंटेंट। तो जो स्टैटिक कंटेंट होता है वो English मीडियम और हिंदी मीडियम में दोनों में मिलता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं आती। लेकिन सबसे बड़ा चैलेंज आता है जो करंट अफेयर आ रहे हैं, उनके जो मेजर सोर्स हैं जैसे हिंदू हो गया, इंडियन एक्सप्रेस हो गया, उनका जो हिंदी ट्रांसलेशन कहाँ से मिले, और जो हिंदी ट्रांसलेशन मिलता है उसको ना उतनी बढ़िया तरीके से मतलब कि प्रेजेंट नहीं किया जाता। मतलब जो कंटेंट होता है उसकी जो मूल कंटेंट होता है वो आपको डिलीवर नहीं होता। ये चीज़ आपको अपने अंदर इनकलकेट करनी है कि हिंदू और इंडियन जो इंडियन एक्सप्रेस है उनके एडिटोरियल्स आपको लगातार पढ़ने हैं। तीसरी जो सबसे बड़ी दिक्कत आती है कि आपके पास टॉपर्स की कॉपी। English मीडियम में क्या होता है कि हर साल बहुत सारे टॉपर्स निकलते हैं, तो उनकी जो कॉपी देख के, जो आंसर शीट्स हैं उनको देख के हमारे पास क्या होता है, एक मॉडल आंसर का थोड़ा अंदाज़ हो जाता है कि इस तरीके का मॉडल आंसर लिख सकते हैं। वहीं पे हिंदी मीडियम में उतने टॉपर्स नहीं निकलते, उसकी वजह से हमारे सामने चैलेंज आता है कि हम किस जो आंसर को ना आइडियल आंसर माने।
इसलिए आप इसमें क्या कर सकते हो, आप चाहे जो हिंदी से यदि पेपर दे भी रहे हैं तो English मीडियम के टॉपर्स की कॉपी देखें कि उन्होंने किस तरीके से हेडिंग डाली है, किस तरीके से सब हेडिंग दी है, किस तरीके से उन्होंने डायग्राम्स बनाए हैं। उन चीज़ों को, उनका जो इनोवेटिव चीज़ें हैं उनको अपने अंदर क्या कर लो, कॉपी कर लो। फिर चाहे मीडियम आपका हिंदी हो तो भी आपके आंसर की स्ट्रक्चरिंग क्या हो जाएगी, ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। तो ये तीन चार जो हिंदी माध्यम के सामने जो चैलेंज आते हैं उसको आप है ना ओवरकम कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, यदि आपको ऐसा लगता है कि नहीं मैं हिंदी माध्यम से पेपर देने से मेरा रिजल्ट अच्छा नहीं आ रहा तो मैं English में कन्वर्ट हो सकता हूँ। तो ये मैंने किया था। मेरा जो स्टार्टिंग की जो एजुकेशन थी वो हिंदी मीडियम से हुई थी। मैंने मेरा इंटरव्यू भी हिंदी में ही दिया था, लेकिन मैंने मेरा मेंस था वो English में दिया। अब English में मेंस दिया था तो उसकी सबसे बड़ी आपके सामने जो चैलेंज आता है वो आता है वोकैब का, कि हिंदी की वोकैब अलग होती है, English की वोकैब अलग होती है। जैसे त्रिज्या है उसको रेडियस बोलेंगे, यदि डायमीटर है उसको व्यास बोलेंगे। ये आपको सबसे पहले कन्वर्ट करना होता है। तो इसका सबसे बड़ा सोर्स आपके पास कहाँ से होगा? इसका सबसे बड़ा सोर्स होगा आपकी एनसीईआरटी। एनसीईआरटी के जो लास्ट पेज होते हैं वहाँ पे ग्लोसरी होती है। वहाँ पे क्या होता है, जो भी उस बुक्स के अंदर जितने भी जो वर्ड्स यूज हुए हैं उनका सिंपल एक्सप्लेनेशन होता है। तो मैं सबसे पहले उन जो ग्लोसरीज होती थी उनको याद कर लेता था ताकि उस सब्जेक्ट के स्पेसिफिक जो वोकैब है वो मेरी अच्छी हो जाए। उसके बाद आप क्या कर सकते हो, थोड़ा सा अपनी जो ग्रामेटिकल जो स्किल है, जो आंसर राइटिंग की स्किल है, उनके ऊपर आप काम कर सकते हो ताकि आप जो आपके अंदर के विचार हैं उनको English के अंदर भी प्रेजेंट कर सको। उसके बाद जो तीसरा आप इसमें सबसे बड़ा हथियार है वो है कि पॉइंट फॉर्म में लिख सकते हो, क्योंकि पैराग्राफ फॉर्म में लिखने के लिए आपके पास आंसर राइटिंग की स्किल होनी चाहिए। लेकिन यदि आप पैराग्राफ फॉर्म में लिख रहे हो तो आपको सिंपल सेंटेंस बना के आप नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर जा सकते हो। इससे आपका कंटेंट भी ज़्यादा लिखा जाएगा और इससे आपको जो आंसर राइटिंग के अंदर कोहरेंस है उनकी प्रॉब्लम भी नहीं आएगी। तो यदि आप चाहते हो कि मैं हिंदी माध्यम से English मीडियम के अंदर यदि कन्वर्ट होना चाहता हूँ तो इसका सबसे बढ़िया तरीका ये है कि सबसे पहले एन सी को कवर करो, वहाँ से आपकी वोकैब डेवलप हो जाएगी। फिर थोड़ा सा अपनी ग्रामर स्किल के ऊपर ध्यान दो, उसके बाद पॉइंट फॉर्म में आप आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करोगे तो जो आपका हिंदी से English में जो ट्रांजिशन है वो काफ़ी आसान हो जाएगा। और इसके साथ मैं एक बात और क्लियर करना चाहता हूँ कि आप हिंदी माध्यम से इंटरव्यू दे सकते हो और English में आप आंसर जो English में आप मेंस का अपना पेपर है उसको अटेम्प्ट कर सकते हो। और प्रीलिम्स में आपका मीडियम कोई मैटर नहीं करता क्योंकि वो ऑब्जेक्टिव एग्ज़ाम होता है और उसमें हिंदी और English दोनों ही आती हैं। तो आई होप कि मैंने आपके जितने भी डाउट्स हैं उनको क्लियर किया होगा या इससे आपको कुछ फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। बाकी कोई भी आपके डाउट्स हैं तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं उनको क्लियर करने की कोशिश करूँगा।